Hello viewers, welcome to my YouTube channel Paramount English Study with Rajan sir. जैसा कि आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं कि उच्चतर शिक्षा आयोग की जो परीक्षा हुई थी एडवर्टीजमेंट नंबर फिफ्टी, उसकी आंसर की आ चुकी है और उसके लिए ऑब्जेक्शन जो है मांगे गए हैं वो सेवनटीन दिसंबर तक और एटीन दिसंबर तक। तो वो ऑब्जेक्शन कैसे मांगा गया है उसकी साइट भी दी गई है और उस पर जा कर के आप अपना कोई भी आपत्ति जो आपको लगता है कि वह रीजनेबल है तो उसको आप दर्ज करा सकते हैं। हाँ, उसके लिए जो साक्ष्य है वो आपको देना है और फिर उसको आपको बाई पोस्ट सेंड भी करना है आयोग को। ये आपके सामने था U P H E S C का जो अब तक असिस्टेंट प्रोफेसर का परीक्षा तीन चरणों में हुआ था। इसके बाद आती है बात यू जी सी नेट का जो एग्ज़ाम कंटिन्यू चल रहा है, एडमिट कार्ड उसके अपलोड हो गए हैं साइट पर। आप सभी परीक्षार्थी जो भी हों अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अपना डेट देखते हुए अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है lt grade की, जो पता चली है जानकारी, उसका एडवर्टीजमेंट सबसे पहले निकलने का चांस हो रहा है। सबसे पहले एडवर्टीजमेंट राजकीय lt grade का ही आने का बन रहा है। ये आपकी जो वैकेंसी है वो आठ हज़ार के आसपास हो सकती है और इसमें लगभग सभी सब्जेक्ट में आपके सीट हैं, अच्छे हैं। ये है कि लास्ट की जो इसके पहले की जो lt grade की एग्ज़ाम हुए थे उसमें कुछ सब्जेक्ट की वेटिंग लिस्ट आपसे हम कहे थे, वो उसकी जानकारी मिल रही है कि वो 22 दिसंबर के बाद वेटिंग लिस्ट आ सकती है। तो किन किन सब्जेक्ट की आएगी हमने आपसे कहा था, हम आपको बताएंगे। अभी उसकी जानकारी कंफर्म हमको मिल नहीं पाई है, इसलिए अभी हम नहीं बताने में समर्थ हैं, लेकिन जैसे ही हमको मिलती है तो हम सब्जेक्ट भी आपको बता देंगे। फिर बात आती है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की। new vacancy आपके सामने आएगी जनवरी में ही, दिसंबर में चांस बिल्कुल अब नहीं दिख रहा है। अधियाचन का कार्य जरूर चल रहा है। हाँ, ये है कि सीट की संख्या में कम या ज़्यादा हो सकता है। और आपको एक चीज़ और बताए थे कि प्रिंसिपल की सीट इसमें आ सकती है, वो चीज़ है और अच्छी सीट आएगी। और new vacancy के तहत एक चीज़ और आपका वेटिंग लिस्ट से रिलेटेड, जो कि आप लोगों के लिए हमेशा बहुत ही रहता है और वेट रहता है, और ये है 2016 की और 2013 का भी अवशेष पैनल का जो वेटिंग लिस्ट था, इसकी विज्ञप्ति आपको इसी सप्ताह में देखने को साइट पर मिल जाएगी। और टेन परसेंट का जो 2016 का मैटर था, वो भी आपको एक विज्ञप्ति इसी सप्ताह में बीच में देखने को मिल सकता है। और इसी पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों के जो बचे हुए लोग थे टेन परसेंट में, उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। नेक्स्ट बात आती है ट्वेंटी फाइव परसेंट वाली, वो अभी तक कोई भी डिसीजन इस पर नहीं हुआ, हम पहले भी बता चुके हैं। आगे lok seva Aayog का मैटर है, जिसमें आपको लेक्चरर का एग्ज़ाम हुआ था, प्री का रिजल्ट आना है, आपको बताया था रिजल्ट कभी भी आ सकता है, आजकल में ऐसे लगा हुआ है किसी भी दिन डेट आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है। और मेंस के एग्ज़ाम आपके लिए एक्सटेंड हो रहे हैं, वो टलेंगे, वो जनवरी में आपका एग्ज़ाम होने का चांस अब रहेगा। वो मेंस एग्ज़ाम यानी कि जनवरी में आपका होगा, दिसंबर में नहीं होगा। ये थी आप सबके सामने अभी तक का। हाँ, इसके बाद जो बात आती है कि कुछ लोगों का जो मैटर है कुछ सब्जेक्ट को लेकर के, जहाँ पर सीट का आवंटन जो है हुआ है, गलत हो गया है, तो उसके लिए आप वहाँ पर जा कर के आयोग में अपना एप्लीकेशन दे दीजिए, अपनी स्थिति से अवगत करा दीजिए और उस पर वो कोई डिसीजन हर हाल में लेंगे, जल्दी लेंगे और इसकी सूचना आपको दी जाएगी। और।